Hey guys what's up, welcome back to my channel. तो यार सैमसंग ने आज अपना एक जो कि नया स्मार्टफोन है लॉन्च कर दिया जिसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी M21। अब जो कि ये स्मार्टफोन है एक्सक्लूसिवली आपको अमेजोन पर ही देखने को मिलेगा। अगर आप इसे जो कि बाय करना चाहते हो तो आपको इसे जो कि अमेजोन पर जाकर बाय करना पड़ेगा। अब यार इसके जो कि प्राइस, स्पेसिफिकेशन सब कुछ निकल कर आ चुका है और साथ ही साथ आज की वीडियो हम बात करने वाले इसी स्मार्टफोन के बारे में, यानी कि सैमसंग गैलेक्सी M21 के कुछ प्रोस और कुछ जो कि कॉन्स के बारे में। हालांकि जो कि सैमसंग अब काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये जो कि है ना उन जो कि कंपनीज को टक्कर नहीं दे पाता है, जैसे कि रियलमी, Xiaomi को ये बिल्कुल भी टक्कर नहीं दे पाता है। अब इस जो कि स्मार्टफोन की प्राइस देखेंगे तो आपको 13,000 रुपये देखने के लिए मिल जाते हैं। तो 13,000 रुपये के प्राइस सेगमेंट में क्या आपको इस जो बाय करना चाहिए, सो इस जो कि क्वेश्चन का आंसर मिलेगा इस जो कि वीडियो के लास्ट में। तो आज मैं आपको बताऊंगा इसके पूरी तरह से प्रोस कॉन्स, इस फोन में कौन सी अच्छी बातें देखने को मिल जाती है, कौन सी कमियां देखने को मिल जाती है, पूरी तरह से इंफॉर्मेशन इस वीडियो के साथ मैं आपको देने वाला हूं। और साथ ही साथ लास्ट में मैं अपना कंक्लूजन का पार्ट रखता हूं, तो मेक श्योर अगर आपको वीडियो देखते भी नहीं हो लेकिन लास्ट का अगर पार्ट देखते हो तो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। तो करते हैं इस वीडियो को शुरू। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह इस वीडियो को एक लाइक कर देना ताकि मुझे थोड़ी सी मोटिवेशन मिल जाए यार आपकी तरफ से। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मतलब जो पहले फ्लैश सेल में जाएगा तो इसे मैं भी बाय करूंगा। बाय करने के बाद अनबॉक्सिंग की, रिव्यू की, कैमरा, मतलब बहुत सारे वीडियो चैनल पर देखने के लिए मिल जाएगी। तो जरूर सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन है उसे जी प्रेस कर दीजिए। और हाँ भाई, इस जो कि चैनल पर कोई भी पेड वीडियो सबको देखने के लिए नहीं मिलते। जो भी स्मार्टफोन है मैं अपने पैसे से बाय करता हूँ और उसको जो हॉनेस्ट ओपिनियन आपके साथ में शेयर करते हो, तो मेक श्योर इस चैनल के साथ अभी तक आपने जुड़े नहीं हो तो सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन प्रेस कर कर शामिल हो जाए हमारे जो कि चैनल के साथ में। अब चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस जो कि फोन के कुछ अच्छाइयों के बारे में जो कि इस फोन में आपको भर भर कर देखने के लिए मिल जाती है। सबसे पहले अच्छी बात इस जो कि फोन में आपको ये देखने के लिए मिल जाती है इसका जो कि डिस्प्ले। तो हाँ भाई, कंपनी ने यहाँ पर 6.4 का सुपर एमोलेड पैनल दिया गया है जो कि फुल HD+ के रेजोल्यूशन के साथ आपको देखने के लिए मिल जाता है। और गाइस मैंने हमेशा ही आपसे कहा है कि मैंने Redmi के, Realme के और Oppo, Vivo बहुत सारे जो कि स्मार्टफोन के मैंने सुपर एमोलेड पैनल यूज किया हूं, लेकिन जो मज़ा सैमसंग के पैनल में आता है ना वो किसी भी पैनल में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि जो कि पैनल है सुपर एमोलेड का पैनल वो खुद सैमसंग का है। सो उसे पूरी तरह से अच्छी तरह से पता है कि किस तरह से उसके जो कि कलर है वो दिखाने है या फिर किस सिचुएशन में आपने जो कि कलर है बूस्ट करने वगैरह क्या कुछ करने, सब कुछ उन्हें जो कि पता होता है। सो इस केस में अगर आप सैमसंग का सुपर एमोलेड पैनल वाला डिस्प्ले स्मार्टफोन बाय करते हो तो वहां पर जो कि आपको मतलब पूरी तरह से एक्सपीरियंस मिलता है ना वो एक नेक्स्ट लेवल का निकल कर आ जाता है। चलिए अब बात करते हैं इसके कुछ जो कि अगले पॉइंट्स के बारे में। यहाँ पर दूसरा पॉइंट और काफी ज्यादा बड़ा पॉइंट ये जो कि लेकर जाता है वो है यार 6000 mAh की बैटरी।
तो हाँ भाई, हमेशा ही सैमसंग की M series रही है, वो हमेशा अपने जो कि बैटरीज के बारे में जानी जाती है। और 6000 mAh की बैटरी काफ़ी ज़्यादा बड़ा एक जो कि मतलब बैटरी बैकअप होता है अपने जो कि स्मार्टफोन को यूज़ करने के लिए। I think मैंने सैमसंग गैलेक्सी M30s जो कि स्मार्टफोन यूज़ किया था और वहाँ पर भी 6000 mAh की बैटरी थी, तो उसको जो कि बैटरी अराउंड 2 दिन तो हमेशा चलती ही रहती है। तो यहाँ पर आपको बैटरी वाइज तो कोई भी प्रॉब्लम मेरे हिसाब से आपको इस फोन में देखने के लिए नहीं मिलता है। चलिए अब बात करते हैं इसके जो कि अगले पॉइंट्स के बारे में, वो है यार इसकी जो कि UI। तो आपको पता ही रहेगा सैमसंग की सैमसंग UI जो कि 2.0 इसमें आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो ये यार सैमसंग की UI है ना, मतलब एक नेक्स्ट लेवल के निकल कर आ जाते हैं। हमेशा ही आप जो कि किसी भी स्मार्टफोन की UI के साथ पसंद आएगी, लेकिन मुझे पर्सनली सैमसंग की UI काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, काफ़ी ज़्यादा मिनिमलिस्टिक है, काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट देखने के लिए मिल जाती है। कई बार भी हमें ऐसा कुछ जो कि देखने के लिए नहीं मिलता है जो कि यार मतलब काफ़ी ज़्यादा एडिटिंग कर देता है, जैसे कि Realme और जो कि Redmi के फ़ोन में और जो कि Oppo Vivo की जो कि UI होती है इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है। लेकिन जो सैमसंग की वन UI है वो यार एक अच्छी वो जो कि स्टेबल आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। चलिए अब बात करते हैं इसके कुछ जो कि प्रॉब्लम्स के बारे में। तो ये थे कुछ जो कि अच्छों के बारे में। अब बात करते हैं इसके कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में। अब प्रॉब्लम्स तो यहाँ पर नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ भाई कुछ जो कि ऐसी चीज़ें इसमें होनी चाहिए थी लेकिन वो आपको देखने के लिए नहीं मिलते। अब सबसे पहले बात करते हैं वो यार इसकी जो कि बॉडी और जो कि डिज़ाइन के बारे में। अब जो कि यार यहाँ पर से बात करते हैं बैक पैनल की, तो ये आपको प्लास्टिक का देखने के लिए मिल जाता है, पॉलीकार्बोनेट का है, जहाँ पर आपको मतलब कलर तो अच्छे देखने के लिए मिल जाते हैं, लेकिन जो एक प्रीमियमनेस होती है ना ग्लास बैक की, वो आपको इस फोन में देखने के लिए नहीं मिलेगा। और यार ऐसा भी नहीं है कि इस जो कि प्राइस सेगमेंट में आपको ग्लास बैक पैनल देखने के लिए नहीं मिलता है। ऑलरेडी 10,000 रुपये के प्राइस सेगमेंट में हमें ग्लास बैक देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पर तो यार डेफिनेटली सैमसंग ने ग्लास बैक तो देना ही चाहिए था, लेकिन वो भी आपको यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलते। चलिए अब बात करते हैं अगले यहाँ पर जो कि पॉइंट्स के बारे में, और जो कि सैमसंग हमेशा ही जो कि करते आए वो है यार काफ़ी ज़्यादा लो एंड प्रोसेसर जो कि M series में हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो हाँ भाई सैमसंग हर जो कि अपने स्मार्टफोन में घुसड़ रहा है सैमसंग का एक्सिनोस का 9611 का प्रोसेसर जो कि यार इतना ज़्यादा कैपेबल नहीं है, इतने ज़्यादा अच्छे जो कि गेम में आपको एक्सपीरियंस इसके साथ देखने के लिए नहीं मिलता है। अगर आप डेली टू डेली लाइफ में इस जो कि प्रोसेसर इस जो कि स्मार्टफोन को यूज़ करते तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन अगर आप ये गेमिंग के पॉइंट व्यू से देख रहे हो ना इस जो कि स्मार्टफोन को, तो आपको बिल्कुल भी इस फोन में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। अगर आप बात कर रहे हो छोटी मोटी भी गेमिंग मतलब जो कि आप अगर रेजोल्यूशन के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो तो भी मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा इस जो कि फ़ोन को। और खासकर अगर आप PUBG lover हो, कॉल ऑफ ड्यूटी लवर हो, तो बिल्कुल भी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा इस जो कि स्मार्टफोन को। चलिए बात करते हैं अगले पॉइंट की, वो निकल के आते हैं यार इसको जो कि कैमरेज के बारे में। अब यार इस फोन में मिलता है ट्रिपल कैमरा सेटअप और वहां पर हमें 48 मेगापिक्सल का कैमरा देखने के लिए मिल जाता है। तो कैमरा में देखा जाए तो ठीक ठाक जो कि स्मार्टफोन है, लेकिन यहाँ पर जो कि ट्रेंड चल रहा है 48 मेगापिक्सल का, मतलब 64 मेगापिक्सल का कैमरा तो वो भी यहाँ पर हमें देखने के लिए नहीं मिलता है। और क्वाड कैमरा सेटअप इस बार इस जो कि फ़ोन के साथ आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो एक कैमरा यहाँ पर कॉस्ट कटिंग की गई है और साथ ही साथ यहाँ पर सिर्फ आपको 48 मेगापिक्सल का कैमरा ही प्रोवाइड किया गया है। अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इस जो के प्राइस सेगमेंट में आपको 64 मेगापिक्सल वाला कैमरा देखने के लिए नहीं मिलता है। ऑलरेडी रियलमी के जो कि काफ़ी सारे स्मार्टफोन है जो कि इस जो के प्राइस सेगमेंट में आपको ऑफर करते हैं 64 मेगापिक्सल का कैमरा। तो यहाँ पर आपको डाउनग्रेड होते हुए ये जो कि बात आपको देखने के लिए मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके जो कि अगले पॉइंट के बारे में, वो है यार इसकी जो कि चार्जिंग की स्पीड। तो हाँ भाई 6000 mAh की बैटरी काफ़ी ज़्यादा बड़ी जो कि बैटरी हो जाती है, तो इसे चार्ज करने के लिए आपको फास्ट चार्जर है इस जो कि मतलब फ़ोन के साथ देनी चाहिए थी, लेकिन वो देखने के लिए नहीं मिलता। यहाँ पर आपको टिपिकल वही 15 वाट का फास्ट चार्जर देखने के लिए मिल जाता है। इसे जो कि चार्ज करने अराउंड और आपको 3 या फिर 3.5 घंटे आराम से लगने वाले हैं। तो अगर आप इसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो तो आप इस जो कि फ़ोन को बिल्कुल भी बाय कर सकते हो, लेकिन मेरा तो रिकमेंडेड है, इतनी ज़्यादा बड़ी बैटरी दी गई है तो कम से कम यहाँ पर जो कि 20 या फिर 23 वाट का फास्ट चार्जर बॉक्स के साथ देना ही चाहिए था। अब बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, वो है यार इसकी जो कि प्राइस। अब जो कि प्राइस मतलब देखा जाए ना 13,000 रुपये, तो एक बार हम जो कि मान लेते हैं कि इस फोन में अगर 64 मेगापिक्सल का कैमरा होता, ओवरऑल जो कि प्रोसेसर अच्छा होता, तो हम इसके लिए मतलब एक जो कि प्राइस देने के लिए तैयार थे। लेकिन भाई यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट कटिंग की गई है और बॉक्स के साथ आपको एक सिलिकॉन का जो केस रहता है ना वो भी यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलता है। तो इतनी ज़्यादा कॉस्ट कटिंग की गई है, ट्रिपल कैमरा ही मिल जाता है, प्लास्टिक बैग है, तो उस केस में 13,000 रुपये इस जो कि फ़ोन के लिए बिल्कुल भी वर्थ नहीं है। लेकिन हाँ, यहाँ पर से बात करते हैं कंक्लूजन के बारे में। अगर आप एक जो कि सैमसंग लवर हो, अगर आपको सुपर एमोलेड पैनल और 6000 mAh की बैटरी चाहिए तो नो डाउट आपको इससे ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन किसी और कंपनी का देखने के लिए नहीं मिलेगा, अगर आप ये दो चीज़ों के लिए जो कि स्मार्टफोन को बाय करना चाहते हो तो। लेकिन मेरे अगर राय मानो तो यार मतलब इस फोन को बिल्कुल भी मैं आपको रिकमेंड नहीं करता। यहाँ पर इस जो के प्राइस सेगमेंट में यानी कि 13,000 रुपये के प्राइस सेगमेंट में आपको Realme 6, Redmi Note 9 Pro आपको बिल्कुल भी रिकमेंड करता हूँ। इससे तो कई ज़्यादा अच्छे जो कि वो फ़ोन निकल कर आ जाते हैं। हालांकि उन जो कि फ़ोन में भी कुछ जो कि प्रॉब्लम्स है, लेकिन यार इस जो कि फ़ोन के मुकाबले वो तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस दिला कर देते हैं। साथ ही साथ Redmi Note 9 Pro में तो आपको 5000 mAh की बैटरी तो मिल ही जाती है, तो बैटरी वाइज भी वहाँ पर आपको इतना कुछ जो प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप इस जो कि फ़ोन को मतलब बाय करने वाले हो तो मेरा मानना बिल्कुल भी ये है कि आप इसे बिल्कुल भी स्किप कर दीजिए और Realme 6 और Redmi Note 9 Pro के साथ आप जो कि जा सकते हो। तो ये था मेरा ओपिनियन इस जो कि स्मार्टफोन के ऊपर। बाकी आपको क्या लगता है इस जो कि स्मार्टफोन के बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। साथ ही साथ ऐसी वीडियो देखने के लिए यार चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन उसे भी प्रेस कर सकते हो। और साथ ही साथ ये वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे हो तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट ऐसी जो कि अनबॉक्सिंग के और जो कि ऐसे रिव्यू के वीडियो के साथ में। तब तक के लिए खुश रहे एंड गुड बाय।